Welcome student to commerce learning point. मैं टीना मालाकार। आज का अपना टॉपिक है interest on drawing, यानी आहरण पे ब्याज कैसे अपन कैलकुलेट करते हैं। इसके मेथड पढ़ेंगे और इसके अपन ये भी डिसाइड करना सीखेंगे कि किस सिचुएशन में अपन को कौन सा मेथड यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको ऐसी ही मेरी मोर इफेक्टिव वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो क्लास स्टार्ट करते हैं अपन। आज का जैसे अपना टॉपिक है interest on drawing. तो interest निकालने की विधियां कितनी होती है? तो interest निकालने के अपने पास तीन मेथड्स हैं। सिंपल विधि के द्वारा यानी अपन सिंपल मेथड के थ्रू भी निकाल सकते हैं, प्रोडक्ट मेथड यानी गुणनफल विधि के द्वारा अपन interest कैलकुलेट कर सकते हैं, और है औसत अवधि विधि यानी एवरेज पीरियड मेथड के आधार पर भी अपन क्या कर सकते हैं, interest निकाल सकते हैं। लेकिन मैंने इन तीनों जो मेथड है इनको दो भागों में डिवाइड किया है, जिससे कि अपन ये डिसाइड कर सके कि क्वेश्चन में कौन से मेथड का अपन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर विभिन्न तिथियों पर असमान राशि से, यानी तिथियां उसकी कोई डिसाइड नहीं, कभी भी क्या कर रहा है, आहरण कर रहा है, यानी कभी पंद्रह तारीख को कर रहा है, कभी सत्रह को कर रहा है, कभी तीस तारीख को कर रहा है, मतलब उसका कोई डिसाइडेड नहीं है कोई भी तिथि। तो और असमान राशि मतलब उसकी राशि डिसाइडेड नहीं है, कभी दस हज़ार कर रहा है, कभी दो हज़ार कर रहा है, कभी एक हज़ार कर रहा है, मतलब कोई भी विभिन्न तिथियां एवं असमान राशि, कोई तिथि डिसाइड नहीं होगी और कोई भी राशि डिसाइडेड नहीं होगी। सेकंड बेस्ड है अपना नियमित अंतराल, जो भी वह राशि ले रहा है वह उसका अंतराल क्या है, सेम है। अगर वह पंद्रह दिन में आहरण कर रहा है तो वह पंद्रह दिन में दूसरे पंद्रह दिन में ही आहरण करेगा, एक बार कर लिया फिर पंद्रह दिन बाद में आहरण करेगा, फिर पंद्रह दिन में आहरण करेगा, और राशि भी क्या होगी, सेम होगी। अगर वह एक हज़ार से आहरण कर रहा है तो एक हज़ार राशि से ही वह क्या करेगा, आहरण करेगा। अब अपन करते हैं, अपन सीखते हैं इनकी मेथड का कैलकुलेशन करना सीखते हैं। तो फर्स्ट विधि है अपनी सरल विधि, सिंपल मेथड के आधार पर, इसको परंपरागत विधि बोलते हैं। परंपरागत विधि यूज इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये नॉर्मली अपन यही विधि यूज़ करते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला है आहरण की राशि, मतलब अपन जितना भी आहरण कर रहे हैं, आहरण की राशि दर, मतलब कितनी दर से अपन उस क्या लेंगे, अपन ब्याज लेंगे, तो दर की जो भी राशि होगी दर बटा सौ, जब अपन को परसेंटेज में निकालना होता है तो अपन हंड्रेड से भाग देते हैं, तो दर बटा सौ, और क्या करेंगे, समय, कितने समय के लिए अपन उससे क्या ले रहे हैं, ब्याज ले रहे हैं, तो समय अगर अपन मंथली के ले रहे हैं तो बारह, अगर अपन डेज के अकॉर्डिंग लेंगे तो तीन सौ पैंसठ दिन आएंगे, अगर अपन वीकली लेंगे तो कितने आएंगे, बावन आएंगे, यानी सप्ताह के अनुसार लेंगे तो बावन आएंगे। अब इसको अपन एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे राम ने क्या करा, एक अप्रैल दो हज़ार बीस को क्या करा, उसने पाँच हज़ार का आहरण किया। उसने क्या करा, एक अप्रैल 2020 को क्या करा उसने 5000 का आहरण किया, ड्राइंग की, तब अपन को इस पर और इसकी रेट कितनी, 10 परसेंट से अपन को क्या लेना है, interest लेना है। क्या करना है, 10 परसेंट की रेट से अपन को क्या लेना है, interest लेना है। तो अब अपन interest कैसे कैलकुलेट करेंगे, interest on drawing कैसे कैलकुलेट करेंगे, पाँच हज़ार आहरण की राशि कितनी, पाँच हज़ार है, कितना उससे कितने परसेंट अपन आप ब्याज लेंगे, टेन परसेंट लेंगे। अब वो उसने एक अप्रैल 2020 को किया था, तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च जब तक अपना वर्ष खत्म होता है उस तक अपन को क्या लेना है, ब्याज लेना है। तो कितने का हो गया, बारह मंथ। और अपन मंथ के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करें, इसीलिए बारह का ही इसको क्या करेंगे, डिवाइड देंगे। तो अपना ब्याज कितना बनता है, पाँच सौ रुपये ब्याज बन गया। अगर यही उसने एक अक्टूबर को किया होता, 2020 को किया होता, पाँच परसेंट पाँच हज़ार का आहरण किया होता और टेन परसेंट रेट होती, तो क्या होगा, interest on drawing क्या होता, पाँच हज़ार टेन परसेंट और कितना, सिक्स मंथ हो जाएगा कि एक अक्टूबर से कितना, एक अक्टूबर से लेके अपना इकतीस मार्च तक कितना हो जाएगा, सिक्स मंथ हो जाएगा। तो अब इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ पचास। ये आ गया अपना दो सौ पचास। अगर ये ट्रांजेक्शन बढ़ जाते हैं, मतलब वह अंधाधुंध ड्राइंग करने लग जाता है, मतलब एक महीने में तीन बार, चार बार, पाँच बार, तो इस तरीके से कैलकुलेशन अपन करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा लेंथ ही हो जाएगी। तो इस कैलकुलेशन को अपन को शॉर्टकट करने के लिए गुणनफल विधि बनाई गई है। तो अब अपन इसको गुणनफल विधि को सीखेंगे। तो गुणनफल विधि का अपन सूत्र मैं आपको बता देती हूँ क्या है, राशि इंटू समय। पहले अपन को राशि इंटू समय करके फिर अपन इसके फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। गुणनफलों का योग का योग दर बटा हंड्रेड और अपॉन इसके क्या करेंगे अपन ट्वेल्व करेंगे, मतलब इसकी दर निकालने के बाद इसमें ट्वेल्व का भाग लगा देंगे। अब इसका अपन एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैं इधर एक आपको एग्जाम्पल समझा देती हूँ। जैसे एक, एक अप्रैल से वह क्या कर रहा है, राम है जो क्या कर रहा है, एक हज़ार का आहरण कर रहा है। एक अप्रैल मई को उसने क्या करा, एक हज़ार का आहरण किया। जून को भी उसने क्या करा, एक हज़ार का आहरण किया। जुलाई को भी उसने क्या करा, एक हज़ार का आहरण किया। अगस्त को भी उसने क्या करा, एक हज़ार का आहरण किया। सितंबर, नवंबर, मतलब उसने प्रति मतलब प्रत्येक महीने में उसने क्या करा, एक एक हज़ार का आहरण किया। तो ये कैलकुलेशन अगर अपन इस मेथड से, यानी अपन सरल मेथड यानी सिंपल मेथड से करेंगे तो ये कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी, अपन को बहुत ज़्यादा समय मिलेगा, लग जाएगा, जिस वजह से अपना पेपर भी छूट सकता है। तो अपन को जितना हो सके उतना शॉर्टकट मेथड से करना है। तो शॉर्टकट मेथड के लिए अपन गुणनखंड विधि का यूज़ करेंगे। तो अब ये क्या बोल रहा है, राशि इंटू समय बोल रहा है। अपन को पहले अपनी जो अमाउंट वो क्या कर रहा है, एक एक हज़ार का क्या कर रहा है, प्रत्येक महीने क्या कर रहा है, आहरण कर रहा है। तो अब समय, अब समय का मतलब ये हो गया, अपन यहाँ क्या कर रहा था, समय से इंटू कर रहा था, मतलब बारह मंथ के लिए ले रहे हैं। अब इस एक हज़ार पे अपन बारह मंथ का ब्याज लेंगे, क्योंकि एक अप्रैल से इकतीस मंथ तक कितना बनता है, उसका बारह महीने का ब्याज बनता है। तो अपन इसको क्या करेंगे, इंटू बारह, तो कितना हो जाएगा, बारह हज़ार हो जाएगा। इसमें एक मई से लेकर इकतीस मार्च तक कितने महीने का ब्याज बनेगा, उसके ग्यारह महीने का बनेगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह हज़ार। ये बनेगा टेन मंथ का, तो अपन दस हज़ार हो जाएगा। ये नाइन्थ मंथ का बनेगा तो नौ हज़ार। ऐसे अपन आगे की देख लेंगे, सेवन मंथ का बनेगा, सिक्स का बनेगा, फाइव, ये कितना हो जाएगा, आठ हज़ार, सात हज़ार, छः हज़ार, पाँच हज़ार हो जाएगा, चार हज़ार, तीन हज़ार हो गया ये, ये हो जाएगा दो हज़ार और ये एक हज़ार। अब इसका टोटल अपन करेंगे तो कितना हज़ार हो गया, सेवेंटी एट थाउजेंड हो गया। ठीक है, इसका टोटल इतना हो गया। अब अगर अपन, अब ये कितना हो गया, ये हो गया गुणनफलों का योग, अपना जो प्रोडक्ट निकल गया, तो ये क्या निकल गया, प्रोडक्ट। अपन चाहे तो इसमें क्या कर सकते हैं, दर इंटू क्या कर सकते हैं, बारह का भाग लगा के अपन नॉर्मल विधि का यूज़ करेंगे तब ये अपन यूज़ कर सकते हैं। अपन निकालते हैं ऐसे ही आहरण की राशि इंटू दर बटा समय, इसको किधर भी कर लो, किस तरह, अगर समय अपन पहले लिख सकते हैं तो भी हो सकते हैं, समय पहले लिखे तो भी सेम अपना आंसर, अपनी जो अमाउंट की राशि है सेम ही आएगी। तो इसमें क्या करा अपन ने, राशि इंटू क्या कर लिया, समय कर लिया, लेकिन अपन को क्या लेना है, टोटल प्रोडक्ट ले, प्रोडक्ट लेना है, यानी टोटल प्रोडक्टिविटी। तो अपने टोटल कितना है, सेवेंटी एट थाउजेंड, और अपनी रेट कितनी है, टेन परसेंट है। और इसमें अपन क्या लगाएंगे, बारह का भाग लगाएंगे, बारह का भाग लगाएंगे तो अपने पास आ जाएगा छः सौ पचास रुपये आ जाएंगे। अगर मैं इस, ये जो अपना कैलकुलेशन है, अगर कोई इस मेथड से करती सिंपल मेथड, तो मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। इस टाइम को बचाने के लिए अपन क्या करेंगे, ये शॉर्टकट मेथड है, तो शॉर्टकट मेथड में अपन पहले क्या कर लेंगे, राशि इंटू समय, मतलब ये इसी सूत्र से लिया गया राशि, मतलब जो अपनी आहरण की राशि है पहले उसको क्या कर लिया, समय से इंटू कर लिया। फिर मेथड सेम ही है और फॉर्मूला भी सेम ही है, बट इसको क्या अलग तरीके से अपन ने औसत अवधि विधि यानी एवरेज पीरियड मेथड। तो एवरेज पीरियड मेथड क्या होता है कि नियमित अंतराल में समान राशि क्या करता है, वह आहरण करता है। तो इसको अपन दो टाइप से अपन दो टाइप होते हैं इसके। एक तो अपन कैसे आहरण कर सकते हैं, मासिक मतलब अपन हर महीने क्या कर रहे हैं, आहरण कर रहे हैं, यानी मासिक आधार पे करेंगे तो अपन, और एक त्रैमासिक, त्रैमासिक आधार पे क्या कर रहे हैं, आहरण कर रहे हैं। तो इस बेस्ड पे अपन क्या कर सकते हैं, अगर वो मासिक रूप से कर रहा है तो कैसे कैलकुलेशन होगी, अगर वो त्रिमासिक रूप से कर रहा है तो वह किस प्रकार से इन क्वार्टरली में क्या कर रहा है, आहरण कर रहा है, तो अपन किस अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करेंगे, तो वो अपन इसमें सीखेंगे। तो सबसे पहले कैलकुलेशन करने के लिए अपन को क्या चाहिए, कुल, कुल आहरण की राशि चाहिए, कुल आहरण की राशि चाहिए अपन। तो जितना भी वो आहरण कर रहा है, आहरण इंटू अपन क्या करेंगे, ये तो 12 मंथ, अगर मैं मासिक रूप से कर रहा है तो पूरे कितने होंगे, 12 मंथ होंगे, कितने होंगे, 12 मंथ होंगे। अगर वह क्वार्टरली यानी पर तीन मंथ, तीन मंथ के बाद में फिर क्या कर रहा है, वह आहरण कर रहा है, यानी पहले 3 मंथ चल गए फिर उसके बाद में आहरण कर रहा है, तो क्या होगा, यानी क्वार्टर कितने बन जाएंगे, 12 महीने में 4 बन जाएंगे। तो अपन इसे किससे करेंगे, 4 से इंटू करेंगे। फिर अपन कैलकुलेट करें, कैसे करेंगे interest on drawing के लिए, कि ड्राइंग की राशि कैसे निकालेंगे अपन, तो क्या होगा, कुल आहरण की राशि, कुल आहरण की राशि इंटू राशि इंटू दर बटा 100, और यहाँ क्या आएगा, अवधि, मतलब जो भी ये अवधि औसत अवधि है वह यहाँ आएगी, वह भी मैं कैलकुलेट करना आपको सिखाऊंगी। तो औसत अवधि इंटू 12, क्योंकि अपन को 12 मंथ का ही कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं क्वेश्चन। अब मैंने एग्जांपल लिया है कि 1 अप्रैल को भी, 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च, 1 अप्रैल तक क्या करता है वह टोटल एक एक हज़ार का क्या करता है, आहरण करता है, और उसका कितने मंथ का क्या देना पड़ता है, आहरण देना पड़ता है। तो अपन इसमें सीखते हैं। तो सबसे पहला अपना स्टेप ये होता है कुल आहरण की राशि अपन को ज्ञात करनी है। तो क्या कर रहा है, कुल आहरण कितना कर रहा है, पर मंथ कर रहा है, एक एक हजार कर रहा है, तो एक हजार इंटू अपन क्या करेंगे, एक हजार इंटू बारह कर देंगे। तो टोटल उसने कितना आहरण किया, 12,000 का उसने क्या करा, आहरण कर लिया। पूरे वर्ष में कितना आहरण कर लिया उसने, 12,000 का आहरण कर लिया। अगर ये क्वार्टरली करता तो अपन किससे इंटू कर देते, 4 से इंटू कर देते। लेकिन पहले अपन 12 मंथ मासिक वाला सीख रहे हैं तो पहले मासिक वाला देखेंगे। मतलब 1 अप्रैल को उसने 1000 का आहरण किया तो अपन को कितने महीने का ब्याज देना पड़ेगा उसको, 12 महीने का ब्याज देना पड़ेगा। और 1 मई को किया तो उसने कितने, कितने का देना पड़ेगा, 11 महीने का देना पड़ेगा। अब इसमें भी तीन स्टेप, तीन पार्ट होते हैं, तीन टाइप होते हैं। अगर वह आहरण क्या करे, प्रारंभ में करे, यदि महीने के प्रारंभ में करता है, मध्य में करता है, या फिर क्या करता है, अंत में करता है। अगर वह प्रारंभ में करता है, मध्य में करता है, तो अंत में करता है, तो कैसे कैलकुलेशन होगी। तो ये अपन interest on drawing निकालेंगे।
तो अपन फॉर्मूले के अनुसार अपन को क्या क्या चाहिए? आह, कुल आहरण की राशि जो अपन ने कैलकुलेट कर ली, कुल आहरण की राशि कितनी है? बारह हज़ार रुपये। बारह हज़ार रुपये और उसको कितना लेना है? टेन परसेंट के अकॉर्डिंग में क्या लेना है अपन को? interest लेना है तो इंटू टेन परसेंट अपन कर देंगे। फिर अब वो बोल रहा है, अगर वह प्रारंभ में कर रहा है, ये अपन के क्या कर रहा है, हर महीने की पहली तारीख को कर रहा है तो उसकी कैलकुलेशन अपन कैसे करेंगे? तो उसका एक फॉर्मूला है N plus one upon two. N का तात्पर्य यहाँ है कि कितने मंथ तक उसने कैलकुलेट मतलब कितने मंथ तक उसने आहरण किया, तो कितने मंथ तक किया उसने, तो एन बराबर कितना है, ट्वेल्व है, तो N into twelve plus one into two तो कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव। तो इसको यहाँ अपन कितना ले लेंगे, अपनी औसत अवधि निकालने का ये फॉर्मूला है, तो कितना है औसत अवधि कितनी आ गई, सिक्स पॉइंट टू। ये अलग अलग अगर मध्य में करेगा तो उसकी अलग आएगी, अंत में करता है तो उसकी अलग आएगी, पॉइंट बारह, तो ये टोटल कितना आ गया इसका, छः सौ पचास अपने आंसर आ गया। अब इसकी ये तो हो गया अपन ने फॉर्मूले के लिए, इसका एक शॉर्टकट मेथड भी है, वो देखते हैं। अगर ये वाली अमाउंट और ये वाली अमाउंट, मतलब अपन एक अपने जो फर्स्ट अपन दे रहे हैं बारह मंथ की और जो लास्ट में अपन कितने मंथ की दे रहे हैं उसका टोटल करके अपन टू का डिवाइड कर देते हैं, तो भी अपने पास औसत अवधि निकल जाएगी। मतलब ये बारह प्लस वन अपॉइंट टू कर देते हैं तो भी अपने पास क्या आएगा, सिक्स पॉइंट फाइव, यानी अपन औसत अवधि इस शॉर्टकट मेथड के थ्रू भी निकाल सकते हैं। तो मैं ज़्यादा ये वाला प्रेफर करूँगी, ये बहुत ईजी है और एवरी कंडीशन पे भी ये अप्लाई होता है। अपन को सूत्र याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं यहाँ आपको सूत्र भी सिखा रही हूँ। फिर अगर ये तो प्रारंभ में हो गया, अगर वह अंतिम तारीख को करता, अंतिम तारीख को अगर वह इकतीस तारीख को करता, प्रत्येक क्या करता इकतीस तारीख को करता, तो उसको कितना ब्याज उसको पे करना पड़ता अपन को। तो प्रत्येक तारीख को करता है तो उसको केवल, क्योंकि वो इकतीस को करा है तो उसको क्या करना है, ग्यारह महीने का चुकाना पड़ता, या दस माह का चुकाना पड़ता, या नौ सेवन का या सिक्स का उसको चुकाना पड़ता, फाइव थ्री टू वन, तो ये हो गया जीरो। अब अपन अंत, पहले मैं इसका फॉर्मूला बता देती हूँ। अगर अपन अंत, अगर अंत में वह क्या करता है, आहरण करता है, प्रत्येक माह के अंत में अगर वह आहरण करता है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, N minus one upon two. तो एन अपना कितना है, ट्वेल्व, तो twelve minus one upon two यानी इलेवन बटा टू, तो कितना गया, फाइव पॉइंट फाइव। लेकिन इसका शॉर्टकट मेथड अपन ने क्या करा था कि जो भी प्रथम में कितना है, कितना अपन को कितने मंथ का ब्याज देना पड़ रहा है और लास्ट में अपन को कितना मंथ का ब्याज देना पड़ रहा है, उसके अकॉर्डिंग में अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ग्यारह प्लस जीरो अपॉन टू यानी ग्यारह में अपन टू का भाग देंगे तो भी अपना क्या आ रहा है, फाइव पॉइंट फाइव। तो ये सबसे ईजी मेथड है, अपन को कोई फॉर्मूलाज याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके अनुसार अपन interest कैलकुलेट करते हैं। Interest on drawing कितना आ रहा है अपना, तो बराबर कितना है, कुल आहरण की राशि कितनी है अपनी, बारह हजार रुपये है, टेन परसेंट उस पर अपन क्या ले रहे हैं, ब्याज ले रहे हैं। और अपन को औसत अवधि कितनी निकल गई, दोनों फॉर्मूले की से निकली फाइव पॉइंट फाइव, तो five point five upon twelve, तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ पचास आ जाएगा अपने आंसर। फिर है अगर वह क्या करता है, मध्य में करता है, तो मध्य में करेगा तो क्या करेगा, पंद्रह तारीख को करेगा, प्रत्येक माह की पंद्रह तारीख को करेगा, पंद्रह तारीख प्रत्येक माह की क्या करेगा, पंद्रह तारीख को करेगा। लेकिन अब उसे कितने मंथ का ब्याज देना पड़ेगा, ग्यारह मंथ। अब पंद्रह एक पंद्रह अप्रैल से लेके पंद्रह पंद्रह अप्रैल से लेके क्या करना पड़ेगा, इकतीस मार्च तक उसको क्या देना पड़ेगा, ब्याज। तो यानी साढ़े ग्यारह मंथ का उसको ब्याज देना पड़ेगा इस मंथ। और पंद्रह मई से इकतीस मार्च तक तो कितना हो जाएगा, यानी पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव देना पड़ेगा इसको, पॉइंट फाइव। और ये जीरो की जगह इसको क्या देना पड़ेगा, पंद्रह दिन का इसको ब्याज देना पड़ेगा, क्योंकि पंद्रह मार्च को हो जाएगा तो पंद्रह मार्च से इकतीस मार्च कितने, पंद्रह महीने का, पंद्रह सॉरी पंद्रह दिनों को उसका ब्याज देना पड़ेगा, यानी जीरो पॉइंट फाइव यानी हाफ मंथ का उसको क्या देना पड़ेगा, ब्याज देना पड़ेगा, तो पंद्रह दिन हो जाएंगे। अब है इसका फॉर्मूले की तरह से, फॉर्मूले क्या है, एन अपॉन टू, एन कितना अपना twelve upon two, N twelve तो अपना कितना आ गया यहाँ सिक्स। अब इसके अकॉर्डिंग अपन निकालेंगे, इसके अकॉर्डिंग अपनी पहले मंथ की जो भी जितना भी अपन को जितने मंथ का ब्याज देना पड़ रहा है वह, और लास्ट में अपन को कितना ब्याज देना पड़ रहा है वो, तो अपन प्लस कर देंगे तो अपॉन टू, तो कितना आ गया सिक्स। मतलब कोई से भी फॉर्मूले से अपन करते हैं तो सेम ही अपन की आएगी, औसत अवधि आएगी। अब इसका अगर मध्य में करता है तो उसकी interest on drawing क्या आएगी, interest on drawing तो अपनी कितना बारह हजार वह कर रहा है टोटल इंटू टेन परसेंट हो गया, और अपन को कितना निकालना है सिक्स अपॉन ट्वेल्व निकाल रहा है, तो कितना आ गया सिक्स हंड्रेड, कितना आ गया अपना सिक्स हंड्रेड आ गया। अब अपन करते हैं त्रैमासिक से कैसे करते हैं, अब अपन करते हैं त्रैमासिक आधार पर। अगर वह प्रत्येक तीन तीन माह के अंदर क्या करता है, आहरण करता है और समान राशि से करता है, तो उसको अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो ये अब मैंने एग्जाम्पल लिया है कि प्रत्येक अप्रैल मई, अप्रैल जुलाई अक्टूबर तथा जनवरी को क्या करता है, वह एक एक हज़ार का आहरण करता है। और किस प्रकार अगर वह एक अप्रैल को आहरण करता है तो उसको बारह मंथ का बारह मंथ का क्या देना पड़ेगा ब्याज। अगर वह एक जुलाई को करता है तो नौ मंथ का, एक अक्टूबर को करता है छः मंथ का, और इसको एक जनवरी को करता है तो तीन महीने का करता है। अब वही चीज़ इसमें आगे त्रैमासिक में अगर वह प्रारंभिक तिथि को करता है तो क्या होगा, अगर मध्य की तिथि को करता है तो क्या होगा, और अगर वह अंत में करता है तो क्या होगा। इसमें भी क्या आ गई, तीन सिचुएशन आ गई, तो इसको भी अपन कैलकुलेट करेंगे। तो पहले अपन क्या करेंगे, कुल आहरण की राशि अपन को ज्ञात करनी है। तो कुल आहरण की राशि तो कुल आहरण कितना है अपना? एक हज़ार कर रहा है वह। और क्वार्टरली कर रहा है यानी फोर तो अपन क्वार्टरली करते हैं तो अपन किससे इंटू करते हैं? फोर से करते हैं क्योंकि चार बार ही आहरण करता है। तो कितना आ गया? चार हज़ार आ गया। ठीक है? और अपना एन कितना आया? यानी पूरे बारह मंथ का अपन ब्याज लगा रहे हैं तो कितना हो गया? एन बराबर कितना आ गया अपना? बारह आ गया। ठीक है? एन बराबर बारह आ गया और जो रेट है interest रेट कितनी अपनी? टेन परसेंट है। अब अगर वह प्रारंभिक तिथि को अगर वह आहरण करता है तो अपन उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं? अगर प्रारंभिक तिथि को वह आहरण करता है तो interest on drawing कैसे कैलकुलेट करेंगे? Interest on drawing तो प्रारंभिक तिथि को करा है तो वही अपना सूत्र वही रहेगा, वो कोई कुछ भी चेंजेस नहीं होगा। कुल आहरण की राशि कितनी है अपनी? कुल आहरण की राशि कितनी होगी? चार हज़ार रुपये होगी। दर दे रखी है अपन को टेन परसेंट तो अपन लगा देंगे टेन परसेंट। ओनली क्या चेंज होगा अपन को? औसत अवधि निकालना चेंज होगा, बाकी सारा सेम रहेगा। तो औसत अवधि कैसे कैलकुलेट करेंगे? इसका फॉर्मूला होता है N plus three upon two मतलब एन कितना अपना? ट्वेल्व इंटू थ्री कितना हो गया? पंद्रह अपॉन टू तो कितना आ गया? सेवन पॉइंट फाइव और एक मैंने शॉर्टकट मेथड आपको सिखाया था, जो पहले मतलब प्रारंभ में अपन कितने, जो प्रारंभिक अवधि में कितना अपन ब्याज देंगे और लास्ट में अपन कितने महीने का ब्याज देंगे उसका टोटल करके अगर अपन टू का भाग दे देते हैं तो भी अपने पास औसत अवधि आ जाती है। कितना है? सेवन पॉइंट फाइव अब इसकी औसत अवधि कितनी है? सेवन पॉइंट फाइव अपॉन ट्वेल्व इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, केवल चेंजेस यहाँ होगा कि अपन कुल आहरण की राशि में केवल ट्वेल्व की जगह फोर से इंटू कर देंगे। और ये जो निकालने का है वह चेंजेस औसत अवधि निकालने का चेंज हो जाएगा। तो अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो अपने कितना आ गया? टू फिफ्टी आ जाएगा। अगर कोई व्यक्ति त्रैमासिक में अंत में ड्राइंग करता है तो उसकी कैलकुलेशन क्या होगी? इकतीस जून को करेगा तो उसको कितना कितना ब्याज, कितने महीने का ब्याज देना पड़ेगा? नौ मंथ का देना पड़ेगा, सितंबर में करेगा सिक्स का, और दिसंबर में करेगा तो तीन मंथ का ब्याज देना पड़ेगा, और मार्च में करेगा तो ज़ीरो मंथ का ब्याज देना पड़ेगा। तो उसके interest on drawing की कैलकुलेशन कैसे करेंगे अपन? Interest on drawing अगर वह वर्ष के अंत में करता है तो सबसे पहले अपन कुल आहरण की राशि कितनी होगी अपनी? वही चार हज़ार हो जाएगी अपन, सेम वैसे ही कैलकुलेट करना है इसको तो। और अपना कितना दर कितनी टेन परसेंट है। अब औसत अवधि ज्ञात करनी है अपन को, औसत अवधि का इसमें सूत्र क्या है? N minus three upon two तो एन अपना ट्वेल्व है और थ्री माइनस टू तो ये कितना आ जाएगा? फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा। और अपना शॉर्टकट मेथड क्या है? जो भी पहले प्रथम जितने महीने का ब्याज अपन को देना पड़ रहा है और अंत में जितने महीने का ब्याज देना पड़ रहा है उसको टोटल करके अपन टू का डिवाइड कर दें।
तो भी क्या आ रहा है 4.5। तो ये दोनों ही इजी मेथड है, जो भी आपको सूटेबल लगे वो आप यूज करना। तो 4.5 ही आ जाएगा अपॉन 12, तो ये कितना आ जाएगा 150। यदि कोई साझेदार मध्य में अगर आहरण करता है तो उसकी कैलकुलेशन अपन कैसे करेंगे? अगर 15 मई को कर रहा है तो 10.5 का उसका अपन को ब्याज देना पड़ेगा, अगस्त में कर रहा है तो 7.5 मंथ का उसको अपन को ब्याज देना पड़ेगा। तो उसकी कैलकुलेशन अपन कैसे करेंगे? यानी मध्य में अगर वह दे ड्राइंग करता है तो उसकी interest on drawing की कैलकुलेशन अपन कैसे करेंगे? तो interest on drawing तो अपना टोटल वही कुल आहरण की राशि कितनी है अपनी 4000 हो जाएगी और इनटू अपना जो कितना है ब्याज, जो रेट कितनी 10% है। अब अगर मध्य में करना है तो वही होता है, मध्य का कोई फॉर्मूला चेंज नहीं होता, एन अपॉन टू हो जाएगा तो कितना आ जाएगा वही अपना 6 आ जाएगा। लेकिन अगर अपन इस फॉर्मूले जो अपना शॉर्टकट मेथड है कि फर्स्ट में कितना महीने का ब्याज देना पड़ रहा है और अंत में अपन को कितने महीने का ब्याज देना पड़ रहा है, तो ten upon one upon two तो कितना आ जाएगा, ये भी कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा। तो ये अपना क्या हो गया 200 ब्याज कैलकुलेट हो गया। तो ये थी अपनी interest on drawing की तीनों मेथड्स। तो thank you for watching my.